हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार नए video में स्वागत है। सो दोस्तों, आज हम mero 250 mg injection के यूज के बारे में फुल जानकारी बताएंगे। तो दोस्तों, इस इंजेक्शन के बेनिफिट और यूज किस बीमारी में इलाज करने के लिए किया जाता है और इसका डोज क्या है और इसके साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं और इसके प्राइस और कॉम्पोजिशन क्या क्या होते हैं, तो दोस्तों ये सब जानकारी इस video में बताएंगे। तो अगर दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और इसी के साथ बेल आइकन को इम्प्रेस कर लीजिए और video को लाइक कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों हम ऐसे ही मेडिकल से रिलेटेड video लाते रहते हैं और आगे भी लाते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं dr anup kumar और आप देख रहे हैं डॉक्टर मेडिसिन नॉलेज चैनल। तो दोस्तों, इस mero 250 mg injection का निर्माण अरिस्टो फार्मा कंपनी बनाती है। यह बहुत बढ़िया और ब्रांड इंजेक्शन है। इसका MRP दो सौ छत्तीस रुपये है और इस इंजेक्शन का कॉम्पोजिशन है meropenem 250 mg है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इस mero 250 mg injection के यूज के बारे में। तो दोस्तों, इस इंजेक्शन का यूज अनेक प्रकार के बीमारियों को ठीक करने के लिए यूज की जाती है। mero 250 mg injection एक हाई क्लास का एंटीबायोटिक है, जिसका यूज त्वचा में इन्फेक्शन, फेफड़ों में इन्फेक्शन या फेफड़ों में कफ हो जाना या पेट में इन्फेक्शन हो जाना, पेशाब में इन्फेक्शन हो जाना, ब्लड में इन्फेक्शन हो जाना और मस्तिष्क के गंभीर इन्फेक्शन के इलाज में यूज की जाती है। मेनिंजाइटिस के समस्या और उसको ठीक करने में मदद करता है। यह इंजेक्शन निमोनिया जैसी बीमारी को ठीक करता है और साथ ही किसी प्रकार के इंजुरी हुआ है, उसमें इन्फेक्शन की समस्या हो गई है तो उसमें भी इस इंजेक्शन का यूज की जाती है। दोस्तों, यह इंजेक्शन सभी प्रकार के इन्फेक्शन के समस्याओं के कारण बनने वाली बैक्टीरिया को मारकर ख़त्म करता है। दोस्तों, यह इंजेक्शन वायरल इन्फेक्शन को ठीक नहीं करता है, लेकिन यह बहुत हेल्पफुल इंजेक्शन है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इस mero 250 mg injection के डोज के बारे में। तो दोस्तों, इस इंजेक्शन को आप डॉक्टर से सलाह लेकर यूज कीजिए, क्योंकि दोस्तों इस इंजेक्शन को लगाने से पहले मरीज का एज और बॉडी वेट और क्या-क्या समस्या है ये सब देखने के बाद ही दी जाती है। तो दोस्तों, हम इस इंजेक्शन का सामान्य डोज बता देते हैं कैसे लगाया जाता है। दोस्तों, इस इंजेक्शन को छोटे बच्चों में भी लगाए जाते हैं और बड़े लोगों में भी लगाए जाते हैं। दोस्तों, इस इंजेक्शन को सिर्फ नस में लगाया जाता है, यानी कि आईवी इंट्रावेनस में इस इंजेक्शन को पुश किया जाता है। दोस्तों, इस इंजेक्शन को मरीज के समस्या को देखकर ओडीबीडी लगाया जाता है। दोस्तों, इस इंजेक्शन को ओवरडोज न लगाएं, क्योंकि फ़ायदे के जगह पे नुकसान हो सकते हैं, या तो आप किसी डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं।
दोस्तों, अब हम बात करते हैं इस इंजेक्शन के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों, हम सभी को पता है दवा के फ़ायदे के साथ साथ कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे मिचली आना, सिर दर्द होना, रैशेस होना, पेट में गैस बनना, चक्कर आना। तो दोस्तों, इस इंजेक्शन का यही साइड इफ़ेक्ट होते हैं। अगर आपको इसमें से किसी प्रकार का कोई भी साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं और वे जल्दी से ठीक नहीं होते हैं तो नज़दीकी किसी डॉक्टर से संपर्क करें जहां फ़ौरन ट्रीटमेंट मिल सके, क्योंकि दोस्तों कोई भी साइड इफ़ेक्ट जानलेवा होती है। I hope दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। तो दोस्तों, आप लोगों ने mero 250 mg injection के यूज के बारे में जाना, तो आप लोगों को यह video कैसी लगी? अगर आप लोगों को यह video अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और नहीं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपके मन में किसी प्रकार के क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।